नमस्कार स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में बात करते हैं हम तक की बड़ी खबरों की भारत ने दक्षन अफरीका को हरा कर 30 से फ्रीडम टेस्ट सीरीज जीती विराट कोहली के अगवाई वाली भारतिय टीम ने दक्षन अफरीका के खलाफ फ्रीडम टेस्ट सीरीज 30 से जीत ली फिरोज शाह कोडला मैदान पर चौथे और अंतिम टेस्ट मैच में भारत ने महमान टीम को 337 रनों से हराया भारत ने दक्षन अफरीका के सामने टेस्ट जीतने के लिए 481 रनों का विशाल लक्ष रखा था लेकिन उसकी पूरी टीम 143 रनों पर ही सिमट गई भारत ने पहली पारी में 334 और दूसरी पारी में 5 विकेट खोकर 266 रन बनाये थे जबकि दक्षन अफरीका पहली पारी में 121 और दूसरी पारी में 143 रन ही बना सकी रविद्र जडेजा को मैन आफ दे मैच और आर अश्विन को मैन आफ दे सीरीज खोशित किया खया तजाकिस्तान में 7.2 की तीवरिता का भुकम उत्तर भारत की धरती भी कांपी तजाकिस्तान में आए 7.2 तीवरिता वाले भुकम से आज उत्तर भारत भी कांप उठा देश के 5 राजियों पंजाब, दिल्ली, चम्मु कश्मीर, हिमाचल और उत्तरांचल में भुकम्प के हलके जटके महसूस किये गए भुकम्प का केंद्र तजाकिस्तान में धरती से करीब 28 किलोमीटर नीचे था भारत में इस भुकम्प का ज्यादा असर नहीं हुआ है क्योंकि दिल्ली से तजाकिस्तान की तूरी 1400 किलोमीटर है तजाकिस्तान में इस भूकम्प का आसर जरूर हुआ लेकिन अभी तक नुकसान की जानकारी नहीं मिल पाई है उतरभारत के राजियों में जैसे ही दौपहर में लोगों को भूकम्प के जटके महसूस हुए वे दहशत में अपने दफ्तरों और घरों से निकल कर सरको पराखे दिल्ली हाई कोट ने कॉंग्रस अध्यक्ष सोनिया गांधि और राहुल गांथी को पेशी में छूट देने से इनकार कर दिया है सोनिया और राहुल ने निचली अदालत के पेश होने के आदेश को दिल्ली हाई कोट में चुनौती दी थी दिल्ली हाई कोट ने कहा कि इस मामले में सोनिया और राहुल की व्यक्तिकत पेशी से छूट देने संबंधी याचिका में कोई दम नहीं है इस मामले में अगली सुनवाई मंगलवार को दिल्ली की पटियाला हाउस कोट में होगी मुंबई के कांदी वली में भीशन आग 200 जुगियां जल कर खाक मुंबई के कांदी वली में एक गोदाम में गैस सिलंडर के फटने से आग लग गई और देखते ही देखते उसने विक्राल रूप धरन कर लिया भीशन आगनीकान में 200 से ज्यादा जुगियां जल कर खाक हो गई गोदाम में लगी आगने आसपास के क्षेत्रों को खेर लिया इस भी जुगियों में रखे 50 से 60 गैस सिलंडरों में भी आग लग गई आग पर काबू पाने के लिए दो दर्जन से ज्यादा दमकल गाडियों को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी अभी तक पता नहीं चल सका है कि आग लगने की वज़ह असल में क्या थी गटबंधन सेना ने सीरिया इस सेना पर बरसाए गोले अमेरिका के नीतरत्व में गटबंधन सेना ने रविवार देर रात पहली बार सीरिया की सेना को निशाना बना कर हवाई हमले किये और गोले बरसाए सीरिया सरकार समर्थक शाम FM रेडियो के मताबिक इन हवाई हमलों में सीरिया के पूर्वी प्रांत दियर अलजोर के आयाश क्षेतर में सीरिया सेना के जवान मारे गए हैं हलाके भी म्रतकों की सही संख्या पता नहीं चल सकी है अमेरिका के नीतरत्व में गटबंदन सेना ने एक साल पहले सीरिया में आतंकवादी किरोह इसलामिक स्टेट आईएस के खिलाफ हवाई हमले चुरू किये थे ये पहली बार है जब अमेरिका के नीद्रत वबाली गठ बंदन सेना ने सीरिया सरकार की सेना को निशाना बनाया है वेब दुनिया समाचार में फिल हाल इतना ही लगातार खबर और अन्य जानकारियों को जानने के लिए लॉग इन करें हमारे वेब साइट www.webdenya.com